Hello viewers, welcome to Kids English Guru channel. अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। आज हम आपको कन्वर्सेशन यानी कि वार्तालाप बताएंगे इंग्लिश और हिंदी में। ये कन्वर्सेशन वाइफ और हस्बैंड के बीच है। पति जिसकी तबीयत ठीक नहीं है। इस कन्वर्सेशन को ध्यान से सुनिएगा और सीखिएगा कैसी डेली लाइफ में इंग्लिश का यूज़ किया जाता है सेंटेंस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Wife, still sleeping dear hubby, get up now. कहती है उठो पतिदेव, अभी तक सो रहे हो। Husband, let me sleep a bit more. रुको थोड़ा और सोने दो। Wife, have not you to go office today? क्यों आज ऑफिस नहीं जाना क्या? तो हस्बैंड कहता है no sweetheart, I am feeling unwell. नहीं आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। वाइफ कहती है व्हाट हैपन, क्या हुआ? Husband, I am feeling a bit feverish, I also have a headache. थोड़ा बुखार सा लग रहा है और सर में भी दर्द हो रहा है। वाइफ कहती है you have got cold I think, see a doctor. ठंड लग गई है शायद, आप डॉक्टर के पास जाइए। हस्बैंड कहते हैं फिर yeah I will but after some rest. हाँ जाऊंगा बाद में, थोड़ा आराम कर लूँ। वाइफ कहती है okay take rest, even Rahul was not feeling well today. Rahul इनका बेटा है। ठीक है थोड़ा आराम कर लीजिए, आज राहुल की भी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। तो हस्बैंड कहते हैं where is he, what happen to him? Rahul कहाँ है, क्या हुआ? पत्नी बोलती है he has gone to school, वो स्कूल गया है। तो फिर हस्बैंड कहते हैं if he was not well then why did you let him go? अगर उसकी तबीयत ठीक नहीं थी तो फिर क्यों जाने दिया? तो वाइफ कहती है I told to him but he left. मैंने उसको कहा पर माना नहीं, चला गया। Husband, it's okay, he knows himself better. अच्छा कोई बात नहीं, वो अपने बारे में बेहतर समझता है। फिर वाइफ कहती है yeah he was saying he was fine, it was an important class so couldn't miss. हाँ वो बोल रहा था कि मैं ठीक हूँ, आज महत्वपूर्ण क्लास है, छोड़ नहीं सकता। Husband, look how mature our Rahul behaves now. देखा हमारा राहुल कितना समझदार है। तो इसको इंग्लिश में कहते हैं how mature our Rahul behaves now.
Wife, you are right, well there is a miss call from Mister Sharma on your phone. हाँ ये तो है, अच्छा सुनिए शर्मा जी की मिस कॉल आई है आपके फ़ोन पर। हस्बैंड क्वेश्चन पुट करता है व्हेन, कब, कब आई? पत्नी, when you are asleep, जब आप सोए हुए थे तब, जब आप सोए हुए थे तब, when you are asleep. Husband, it's okay, I will call him after a while, I freshen up, you serve breakfast. चलो ठीक है, थोड़ी देर में कॉल करता हूँ, मैं फ्रेश होता हूँ, तुम नाश्ता परोसो। वाइफ, ऑल राइट, ठीक है। Husband, did Rahul have breakfast, Rahul ने नाश्ता किया? तो वाइफ जवाब देती है यस ही हैड, हाँ वो नाश्ता करके गया है। Husband, okay then I come, ठीक है मैं आता हूँ। वाइफ कहती है ओके हनी, अच्छा। तो ये पूरी कन्वर्सेशन इंग्लिश में है, इसमें बहुत छोटे-छोटे सेंटेंसेस बोले गए हैं हस्बैंड और वाइफ के बीच में। इससे आप सीख सकते हैं कि कैसे आपको जब आप घर में या कहीं भी सेंटेंस बनाना चाहते हैं इंग्लिश में, इस तरीके से बना सकते हैं। ये कन्वर्सेशन आमतौर पर सभी फैमिलीज़ में होती होगी, तो आप इसे सीख सकते हैं कि कैसे सेंटेंस को बनाया गया है और ईज़िली आप इंग्लिश बोलना स्टार्ट कर सकते हैं अपने घर से ही, जिससे कि आप इंग्लिश में बहुत अच्छी पकड़ बना सकते हैं। ऐसे एक कन्वर्सेशन हमने वीडियो पहले भी बनाई है जॉब इंटरव्यू के ऊपर, वो भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल में जाकर। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल किड्स English Guru को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए आपको सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.